Hello everyone, welcome to my YouTube channel JK Tutorial. Students, हम कर रहे हैं क्लास टेंथ के मैथ का chapter one, that is real number, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं solution exercise 1.2 का। सो let us start. लेकिन स्टार्ट करने से पहले जो आज मेरे चैनल पे न्यू हैं, मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फर्स्ट क्वेश्चन है express each number as a product of its prime factor. आपने क्या करना है, इन नंबर्स को उनके प्राइम फैक्टर्स के प्रोडक्ट में लिखना है। तो जैसे कि फर्स्ट नंबर है आपका 140, तो पहले 140 के प्राइम फैक्टर्स आप निकालेंगे, वो आपको पता है कैसे निकालने होते हैं। 140 जो है इवन नंबर है, ये 5 से भी डिवाइड हो जाता है, लेकिन फर्स्ट इवन जो नंबर है आपको 2 है, तो 2 से करेंगे, टू सेवन ज़ा टू ज़ीरो ज़ा सेवेंटी आ गया। फिर से इवन नंबर है, 2 से फिर से करेंगे टू थर्टी फाइव ज़ा, ठीक है, ये भी हो गया। उसके बाद 5 से करेंगे फाइव सेवन ज़ा, ठीक है, सेवन के पास, बस सेवन के बाद ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पे सेवन वन ज़ा सेवन आ जाएगा। तो कौन कौन से नंबर आए आपके, 2 2 5 और 7, यही मैंने लिखा है one forty equal to two two five seven. तो 2 दो बार था तो मैंने 2 का स्क्वायर लिख दिया यहाँ पे, और 5 वन बार है, 7 भी 1 बार है। उसी तरह नेक्स्ट पार्ट आप कर सकते हैं one fifty six. One fifty six का आप कैसे निकालेंगे, आप 156 का इसी एलसीएम मेथड से प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे इसकी। 156 जो है आपका इवन नंबर है तो 2 से स्टार्ट करते हैं, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर से 2 से हो जाएगा, इवन नंबर है, टू थ्री ज़ा टू नाइन ज़ा, ओके। फिर थर्टीन, थ्री से हो जाएगा, थ्री थर्टीन ज़ा, लास्ट में थर्टीन बचा, तो प्राइम फैक्टर से इसके क्या आ गए, two into two into three into thirteen. अब टू टू टाइम्स था तो मैंने 2 की रेस टू पावर 2 कर दिया, इंटू थ्री इंटू थर्टीन। तो इसी तरह बाकी नंबर्स के प्राइम फैक्टर्स भी जो हैं वो निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 2 है, इसमें हमने करना क्या करना है, find the LCM and HCF the following pairs of integer. आपने इन इंटीजर्स जो आपको दिए गए हैं यहाँ पे उनका एलसीएम एचसीएफ निकालना है, और उसके बाद आपने क्या करना है, वेरीफाई करना है कि जब आप नंबर्स के एलसीएम और एचसीएफ को मल्टीप्लाई करते हो तो वो किसके इक्वल आना चाहिए, उन नंबर्स के प्रोडक्ट के इक्वल आना चाहिए। मीन्स जब भी आप एलसीएम निकाल लोगे, उनका एचसीएफ निकाल दोगे, उन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो वो किसके इक्वल आना चाहिए, जिसका आपने एलसीएम एचसीएफ निकाला है उन नंबर्स के प्रोडक्ट के इक्वल। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फर्स्ट नंबर है 26 एंड 91, ठीक है। तो 26 को भी आपने प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है, आपको पता कैसे करते हैं, जो मैंने अभी भी बताया है। 26 की प्राइम फैक्टराइजेशन 2 से स्टार्ट कीजिए, टू थर्टीन ज़ा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, टू और थर्टीन आ गया, ये हमने किया हुआ है। उसी तरह आप 91 का भी करेंगे, 91 का भी किया सेवन इंटू थर्टीन। अब एच सी एफ क्या होता है, जो दोनों में कॉमन होंगे नंबर वो इनका एच सी एफ हो जाएगा। जैसे यहाँ पे आपका कॉमन है 13, तो एच सी एफ आपका आ गया 13, और कोई नंबर कॉमन 2 और 7 कॉमन नहीं थे। एल सी एम के केस में होत-, क्या होता है कि जो नंबर आपका कॉमन होता है वो एक बार आता है और बाकी दूसरे नंबर को अपने साथ में क्या करना होता है, मल्टीप्लाई करना होता है। जैसे 2 और 7 थे, ठीक है, जब मल्टीप्लाई किया ये आपका आ गया 182।
ये एच सी एफ आ गया, एल सी एम भी आपका निकल गया। अब वेरिफिकेशन का टाइम आ गया। प्रोडक्ट जो है दोनों नंबर्स का ये निकाला गया है। जब प्रोडक्ट निकालेंगे ये आ गया आपका two thousand three hundred sixty six. और जब हमने एच सी एफ और एल सी एम को मल्टीप्लाई किया तो वो करने के बाद भी आपका क्या आ गया two thousand three hundred sixty six. तो यहाँ से वेरीफाई हो गया कि जो प्रोडक्ट होता है नंबर्स का is equals to H C F into L C F of that numbers. एक पार्ट और हम कर लेते हैं डिस्क यहाँ पे डिस्कस। फाइव हंड्रेड टेन हो गया, नाइन्टी टू हो गया साथ में, इन दोनों का निकालना है और वेरीफाई भी करना है H C F L C F निकाल के। फाइव हंड्रेड टेन का लेंगे आप प्राइम फैक्टर्स निकालेंगे इसके, ये आगे इसके प्राइम फैक्टर नाइन्टी टू के भी आ गए, ठीक है। अब आपने एच सी एफ चेक करना है। एच सी एफ के लिए आपने क्या करना है, कॉमन नंबर देखिए, यहाँ पे देखिए टू कॉमन आया और कुछ कॉमन है नहीं है, तो एच सी एफ आपका ओनली टू है। एल सी एम के केस में क्या करना है, जो कॉमन आया है टू वो एक ही बार लिखना होता है आपने। उसके बाद देखिए three into five into seventeen, ये आपका आ गया three into five into seventeen और नीचे था टू इंटू ट्वेंटी थ्री, ये आ गया आपका टू इंटू ये आपका ट्वेंटी थ्री आ गया। मल्टीप्लाई करने के बाद ये आ गया आपका। नेक्स्ट है वेरिफिकेशन प्रोसेस आपको करनी है, प्रोडक्ट ऑफ दैट नंबर, दोनों का प्रोडक्ट निकालोगे, ये आपका आ गया forty six thousand nine hundred twenty. उसी तरह H C F into L C M करेंगे तो ये भी सेम आया, तो यहाँ से ये वेरीफाई हो गया प्रोडक्ट की जो प्रोडक्ट होता है टू नंबर्स का is equal to H C F into L C M of that numbers. इसके नेक्स्ट पार्ट आप खुद ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट है question number three. Question number three में आपको क्या पूछा गया है, आपने एलसीएम और एचसीएफ निकालना है इंटीजर का, कौन से मेथड से, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का। जैसा हमने सेम लास्ट क्वेश्चन में किया सेम टू सेम है, जस्ट यहाँ पे आपकी वेरिफिकेशन प्रोसेस जो है वो नहीं है। जैसे कि आपका देखिए फर्स्ट पार्ट में क्या दिया गया है, ट्वेल्व, फिफ्टीन और ट्वेंटी वन। इसके यहाँ पे देखिए ट्वेल्व के निकाले पहले प्राइम फैक्टर्स, टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। फिर फिफ्टीन का थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ट्वेंटी वन का थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब तीनों में कॉमन क्या था देखिए, इन तीनों में कॉमन है थ्री, थ्री इनका क्या हो गया एच सी एफ। और एल सी एम में क्या आएगा, टू का स्क्वायर, थ्री कॉमन है, पीछे बच गया फाइव और सेवन, करने के बाद आपके आ गया forty four hundred twenty. Next second part भी देख लीजिए, seventeen, twenty three, twenty nine, इनके प्राइम फैक्टर्स में देखिए क्या आ रहा है, ये इसके प्राइम फैक्टर हैं क्योंकि ये ऑल प्राइम नंबर है, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं आएगा। तो एच सी एफ आपका क्या हो गया, वन आ गया। एल सी एम तो तीन नंबर को आप मल्टीप्लाई करोगे ये आ गया, ये निकालना था। इस तरह आप इसके नेक्स्ट पार्ट भी ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पे आपको क्या दिया गया है कि गिवन एच सी एफ दिया गया है टू नंबर्स का, वो नंबर भी आपको दिए गए हैं, आपको एल सी एम निकालना है इन नंबर्स का।
तो स्टूडेंट्स आप यहाँ पे क्या करेंगे, अभी भी जो प्रॉपर्टी हमने वेरिफिकेशन के लिए यूज़ की वही प्रॉपर्टी आपने यहाँ पे अप्लाई करनी है। कौन सी? वी नो दैट कि एलसीएम और एचसीएफ जो होता है टू नंबर्स का वो equals to product of that numbers होता है, उसी का यूज़ करके हम यहाँ से एलसीएम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एचसीएफ हमें नाइन दिया हुआ है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी हमें पता है, हम यही प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे। यहाँ पे देखिए एलसीएम की जगह एलसीएम लिखेंगे, लेकिन एचसीएफ आपका क्या है, नाइन है। यहाँ पे आपका आ जाएगा LCM into nine equals to three hundred six into six fifty seven, ठीक है। तो यहाँ पे जो नाइन मल्टीप्लाई में था उस साइड पे जाकर क्या हो गया आपका, डिवाइड में हो गया। डिवाइड करने के बाद ये आपका नंबर आ गया, ठीक है। यहाँ पे ये डिवाइड होते हैं, जैसे कि यहाँ पर नाइन सेवन से sixty three, twenty seven nine three से ट्वेंटी सेवन, आप थ्री हंड्रेड सिक्स और सेवेंटी थ्री को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा twenty two thousand three hundred thirty eight. Next आपका क्वेश्चन है, check whether six power n can end with the digit zero for any natural number n. Check कीजिए कि सिक्स की पावर है एन, तो इस एन की चाहे किसी भी नेचुरल नंबर के पावर में ले सकते हैं, टू ले सकते हैं, तो किसी पावर पे जाके इसकी वैल्यू जो है वो क्या नेचुरल ज़ीरो डिजिट पे एंड होगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कहने का मतलब है जैसे कि मैं सिक्स की पावर वन करूँगी तो वो सिक्स है, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो नहीं आया। सिक्स पावर टू करूँगी तो वहाँ पे थर्टी सिक्स है, यहाँ पे भी डिजिट ज़ीरो पे नहीं आ रहा, एंड कर रहा। सिक्स की पावर थ्री करूँगी तो वो टू हंड्रेड सिक्सटीन आ जाएगा, यहाँ पे भी एंड में ज़ीरो नहीं आ रहा। यही चीज़ आपने चेक करनी है और प्रूव करनी है यहाँ पे। तो आइए सोल्यूशन देखते हैं इसका। अब हमें ये चीज़ पता है कि कोई नंबर अगर एंड करता है डिजिट ज़ीरो से तो या तो वो किससे डिविजिबल होगा, टेन से। नेचुरली जिसके एंड में ज़ीरो होगा टेन से डिवाइड होगा, फाइव से भी होता है। और it also divisible by two and five, means ten से भी डिवाइड होता है, वो टू से भी डिवाइड होता है, फाइव से भी, क्योंकि जिसके लास्ट में ज़ीरो होगा वो इवन नंबर होगा, इसीलिए टू से डिवाइड होता है। और फाइव की जो प्रॉपर्टी होती है कि कोई भी नंबर जिसके एंड में ज़ीरो हो और फाइव हो वो डिविजिबल होता है फाइव से। अब ये टू और फाइव से क्यों होते हैं और टेन क्यों, टेन से क्यों होता है, क्योंकि टू फाइव से क्या होता है टेन। जो नंबर टू और फाइव दोनों से डिवाइड होता है वो टेन से नेचुरली होगा। अब इसका मतलब प्राइम फैक्टराइजेशन देखते हैं हम सिक्स की पावर एन की। एन तो आप बाहर ले लीजिए, सिक्स किसके इक्वल होता है, टू इंटू थ्री, ठीक है, टू थ्री ज़ा सिक्स। तो यहाँ पे ऑब्जर्व कीजिए इस फैक्टराइजेशन में फाइव नहीं है, थ्री है, तो फिर किसी कोई भी वैल्यू ले लेंगे एन की, सिक्स एन जो होगा कभी भी डिवाइड किससे नहीं होगा, फाइव से नहीं होगा। अगर फाइव से ही डिवाइड नहीं हो रहा, जस्ट टू से हो रहा है, फाइव से डिवाइड नहीं हो रहा, अगर फाइव से हो जाता तो वो टेन से भी हो जाता। तो मतलब जो नंबर फाइव से भी डिवाइड नहीं हो रहा तो इसका मतलब उसके एंड में कभी भी ज़ीरो नहीं आ सकता। ओके।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एक्सप्लेन करना है आपको, ये फैक्टराइजेशन यहाँ पे दी गई है, आपको ये बताना है ये क्या है, कंपोजिट नंबर है, क्यों है, ठीक है। तो नंबर जो होते हैं दो टाइप के होते हैं, आपको पहले ही मैंने बताया, प्राइम होते हैं, कंपोजिट होते हैं। प्राइम नंबर जो होते हैं वन से डिवाइड हो जाते हैं और खुद से डिवाइड होते हैं, लेकिन कंपोजिट नंबर के जो हैं वन और खुद के अलावा भी और भी फैक्टर्स होते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये आपका नंबर था seven into eleven into eleven plus thirteen, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए थर्टीन किसके साथ था, सेवन इंटू इलेवन और थर्टीन की जगह यहाँ पे वन आ गया, कॉमन निकाल लिया थर्टीन आपने, ठीक है। यहाँ पे थर्टीन आपने कॉमन निकाल लिया, इस थर्टीन की जगह आपका ये वन आ गया, थर्टीन बाहर आ गया, इलेवन सेवन आपका सेवेंटी सेवन हो गया, लास्ट वाला ये वन हो गया, ये सेवेंटी एट हो गया, इलेवन इंटू सेवेंटी एट। अब इसको हमने ब्रेक कर दे लिख दिया सेवेंटी एट को, थर्टीन सिक्स ना सेवेंटी एट। तो गिवन एक्सप्रेशन से ये हमें पता चल रहा है कि ये जो नंबर हमें दिया गया है इसके दो फैक्टर हैं, एक तो सिक्स है, दूसरा क्या है थर्टीन है। और ये क्या हो गया कंपोजिट नंबर, क्योंकि वो नंबर जिसके वन और खुद से को छोड़ के कोई और नंबर भी फैक्टर हो वो क्या बन जाता है, कंपोजिट नंबर बन जाता है। सेम देखिए यहाँ पे भी आपको दिया गया है सेवन टू सिक्स इंटू ये सारा करके लास्ट में दिया गया फाइव, तो फाइव यहाँ से कॉमन निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ से फाइव निकालेंगे तो seven six four three two one multiply में आएंगे, और जब ये वाला फाइव हम निकालेंगे इसकी जगह आ गया वन। सबको सॉल्व करोगे, इन सभी नंबर्स को मल्टीप्लाई करने के बाद आता है वन थाउजेंड एट और वन है, ये वन थाउजेंड नाइन है। वन थाउजेंड नाइन को हम फैक्टराइज नहीं कर सकते, ठीक है, लेकिन गिवन एक्सप्रेशन जो थी हमारी उसके दो फैक्टर बन गए हैं, कौन, फाइव और वन थाउजेंड नाइन। दो छोड़ अलग छोड़िए, वन और खुद के अलावा जब एक भी अदर फैक्टर बन जाए तो वो नंबर बन जाता है आपका कंपोजिट नंबर। तो यहाँ पे अदर फैक्टर फाइव तो बन ही रहा था, तो ये भी नंबर क्या हो गया आपका कंपोजिट नंबर हो गया। तो यही रीज़न है कि ये जो नंबर यहाँ पे दिए गए हैं ये क्या है, कंपोजिट नंबर्स हैं। लास्ट क्वेश्चन आपका एक्सरसाइज का सेवन, क्वेश्चन नंबर सेवन कि एक सर्कुलर पाथ है एक स्पोर्ट्स फील्ड के अराउंड, सोनिया लेती है एटीन मिनट्स एक राउंड लगाने में फील्ड के, जबकि रवि ले रहा है ट्वेंट ट्वेल्व मिनट्स उसी राउंड के। मीन सोनिया ज़्यादा टाइम ले रही है किससे, रवि से। तो सपोज़ कीजिए कि अगर वो स्टार्ट कर रहे हैं सेम पॉइंट से सेम टाइम पे और सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो कितने मिनट्स में वो मीट करेंगे एक दूसरे के साथ, वो भी स्टार्टिंग पॉइंट से, ठीक है। सेम कहाँ कितने मिनट के बाद वो एक दूसरे से मीट करेंगे। तो यहाँ पे सोल्यूशन देखिए इसका, हमने ऑब्जर्व किया कि रवि जो है कम टाइम ले रहा है किससे, सोनिया से कंप्लीट करने में, सेम सर्कुलर पाथ है उसका एक राउंड लगाने में। तो अगर जा भी सेम डायरेक्शन में रहे हैं तो वो एक दूसरे से मिलेंगे सेम टाइम पे जब रवि कंप्लीट करेगा एक राउंड किसका, सर्कुलर पाथ का, किसके विद रिस्पेक्ट टू सोनिया। और जो टोटल टाइम टेकन है कंप्लीट करने का उनके उसके वन राउंड किसका सर्कुलर पाथ का, वो क्या होगा, एलसीएम होगा टाइम का, क्यों, किसके टाइम का, सोनिया और रवि के, जब वो कंप्लीट करते हैं वन राउंड किसका, सर्कुलर पाथ का। तो कौन क्या टाइम था, 18 और 12 मिनट्स थे। 18 और 12 का आपने प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से निकाल लीजिए एलसीएम, ये आ गया 36। इसका मतलब रवि और सोनिया एक दूसरे से कितनी देर के बाद मिलते हैं, 36 मिनट्स के बाद वो एक पॉइंट पे क्या हो जाके हो गए, मीट करेंगे। तो ये था आपकी Exercise 1.2 का सोल्यूशन। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो जो है वो टाइम टू टाइम मिलते रहे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।